नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel में। बाल मनोविज्ञान की हम ये जो टॉपिक शुरू कर रहे हैं, इसमें सबसे पहला है विकास की अवस्थाएँ। देखिए, विभिन्न मनोवैज्ञानिक अनुसार भिन्न भिन्न विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण किया गया है, लेकिन एक सामान्य वर्गीकरण है जिसपे लगभग सभी मनोवैज्ञानिक सहमत हुए हैं और कुछ मनोवैज्ञानिक जैसे ई बी हरलॉक, कालसनिक और कॉल के द्वारा भी विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण दिया गया है। तो आइए हम एक एक करके इन सबको देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सामान्य वर्गीकरण, जिसमें सभी सहमत हैं। तो सामान्य वर्गीकरण की अवस्थाएँ है, पहली अवस्था है गर्भाधान काल। गर्भधारण से जन्म तक का जो समय होता है उसे गर्भधारण काल कहते हैं। नेक्स्ट है शैशवावस्था। शैशवावस्था जन्म से, बालक के जन्म से छह वर्ष तक का समय। फिर है बाल्यावस्था। बाल्यावस्था में बालक के छह वर्ष से बारह वर्ष तक का जो समय होता है वह बाल्यावस्था में होता है। और नेक्स्ट है किशोरावस्था। बालक के बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक का जो समय होता है वह किशोरावस्था में काउंट किया जाता है। तो ये विकास की अवस्था में सामान्य वर्गीकरण है। नेक्स्ट हम देखते हैं ई बी हरलॉक के द्वारा दिया गया विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण। ई बी हरलॉक के द्वारा जो दिया गया वर्गीकरण विकास की अवस्थाओं है, उनमें सबसे पहला है गर्भावस्था। इसमें गर्भधारण से जन्म तक के समय को माना है। नेक्स्ट है शैशवावस्था। जन्म से चौदह दिन तक, बालक के जन्म से चौदह दिन तक का जो समय है वह ई बी हरलॉक ने शैशवावस्था के रूप में माना है। नेक्स्ट है शिशु अवस्था। चौदह दिन के बालक से दो वर्ष तक का जब होता है तो उसे शिशु अवस्था में माना। फिर है नेक्स्ट पूर्व बाल्यावस्था। दो वर्ष के बालक से छह वर्ष तक का जो समय होता है वह पूर्व बाल्यावस्था। फिर उत्तर बाल्यावस्था, छह वर्ष के बालक से बारह वर्ष तक के बालक का जो समय है वह उत्तर बाल्यावस्था है। फिर पूर्व किशोरावस्था, जो लड़कों में अलग और लड़कियों में अलग होता है, तो लड़कों में बारह वर्ष से पंद्रह वर्ष तक की जो आयु होती है वो पूर्व किशोरावस्था, और लड़कियों में बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक की जो आयु होती है वह पूर्व किशोरावस्था ही होती है। नेक्स्ट है ईबी हरलॉक के अनुसार मध्य किशोरावस्था। लड़कों और लड़कियों में अलग, तो लड़कों में पंद्रह वर्ष से सत्रह वर्ष और लड़की में चौदह वर्ष से सत्रह वर्ष का जो समय होता है वह मध्य किशोरावस्था होता है। और नेक्स्ट है उत्तर किशोरावस्था। लड़का और लड़की दोनों में सत्रह वर्ष से इक्कीस वर्ष तक के बीच का जो समय होता है यह उत्तर किशोरावस्था के अंदर काउंट किया जाता है। यह ईबी हरलॉक का विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण है। इसने इसे आठ भागों में बांटा: गर्भावस्था, शैशवावस्था, शिशुअवस्था, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, पूर्व किशोरावस्था, मध्य किशोरावस्था और उत्तर किशोरावस्था। इसमें देखिए गर्भावस्था एक है, शिशु अवस्था दो है, पूर्व बाल्यावस्था तीन है, और पूर्व बाल्यावस्था इसमें दो है और पूर्व किशोरावस्था इसमें तीन है। तो हम इसको एक, दो, दो और तीन के फॉर्मूले से याद कर सकते हैं।
तो इसी क्रम में नेक्स्ट है कालसनिक के अनुसार विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण। तो इन्होंने भी पहला गर्भावस्था दिया जो गर्भधारण से जन्म तक का समय होता है। नेक्स्ट है पूर्व शैशवावस्था, जन्म से एक माह तक का जो समय होता है बालक का, वो पूर्व शैशवावस्था दिया। मध्य शैशवावस्था, एक माह के बालक से पंद्रह माह तक का जो समय होता है उसका, वो मध्य शैशवावस्था। फिर उत्तर शैशवावस्था में कहा गया पंद्रह माह के बालक से तीस माह तक का जो समय होता है उत्तर शैशवावस्था। फिर पूर्व बाल्यावस्था, तीस माह के बालक से पांच वर्ष तक का जब होता है तो वो पूर्व बाल्यावस्था में होता है। और मध्य बाल्यावस्था में पांच वर्ष के समय से नौ वर्ष तक का जब बालक होता है तो मध्य बाल्यावस्था। और उत्तर बाल्यावस्था में कालसनिक दिया नौ वर्ष के बालक से बारह वर्ष तक का जो समय होता है वह उत्तर बाल्यावस्था। और नेक्स्ट है और लास्ट है किशोरावस्था, ये बारह वर्ष के बालक से इक्कीस वर्ष तक का जब बालक होता है तो इन्होंने इसको किशोरावस्था में रखा। तो कालसनिक की किशोरावस्था 21 वर्ष तक इन्होंने बताई है। ये कालसनिक के अनुसार विकास की अवस्थाएं हैं। तो इसमें देखिए गर्भावस्था एक है, शैशवावस्था इसमें तीन है, बाल्यावस्था इसमें तीन है, किशोरावस्था इसमें तीन है, तो इसलिए हम इसमें फॉर्मूला लगा सकते हैं एक, तीन, तीन और एक। ये सिर्फ याद करने के लिए है। इसी प्रकार नेक्स्ट है और लास्ट है वर्गीकरण कौल के द्वारा दिया गया वर्गीकरण विकास की अवस्थाओं का। इन्होंने भी पहला वर्गीकरण दिया गर्भावस्था का, इसमें है गर्भधारण से जन्म तक का समय। फिर शैशवावस्था में इन्होंने दिया जन्म से दो वर्ष तक का समय। पूर्व बाल्यावस्था दिया इन्होंने दो वर्ष से छह वर्ष तक का समय बालक का। मध्य बाल्यावस्था में इन्होंने दिया लड़के में छह वर्ष से बारह वर्ष तक का समय और लड़कियों में छह वर्ष से दस वर्ष तक का जो समय होता है वह मध्य बाल्यावस्था होती है। उत्तर बाल्यावस्था में कोल कहते हैं कि लड़का बारह वर्ष से चौदह वर्ष और लड़की दस से बारह वर्ष के जब बीच होती है तो वह उत्तर बाल्यावस्था में होता है। पूर्व किशोर अवस्था में इन्होंने वर्गीकरण दिया लड़के का चौदह से सोलह वर्ष और लड़की का बारह से चौदह वर्ष। इसी प्रकार मध्य किशोर अवस्था में लड़के का वर्गीकरण उम्र का विकास का सोलह से अठारह वर्ष और लड़की का चौदह से सत्रह वर्ष। और इसी प्रकार उत्तर किशोरावस्था में इन्होंने वर्गीकरण दिया लड़का अठारह से बीस वर्ष और लड़की सत्रह से बीस वर्ष। तो दोनों का इन्होंने लास्ट में भी बीस वर्ष ही माना किशोरावस्था का। तो इन्होंने इस प्रकार गर्भावस्था, शैशवावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, पूर्व किशोरावस्था, मध्य किशोरावस्था और उत्तर किशोरावस्था में विकास का वर्गीकरण किया। तो देखिए यहाँ पे गर्भावस्था काल एक है, शैशवावस्था एक है, बाल्यावस्था के तीन काल है, किशोरावस्था के भी तीन काल है। तो हम इसको फॉर्मूला दे सकते हैं एक तीन तीन, सॉरी एक एक तीन और तीन। तो इस प्रकार ये विकास की अवस्थाओं से संबंधित वीडियो नोट है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे बालक के शारीरिक विकास की। तो।